Hey everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो कैसे हैं सब लोग? I hope everyone is fine and you are taking good care of your health because health is the most important aspect, correct? So आज का जो टॉपिक है गाइस वो इस तरह से है कि आपकी ज़िंदगी में ऑब्वियसली जिनके लिए आज आप इस रीडिंग को देख रहे हैं वो इंसान आपके लिए क्या ही महसूस करते हैं एंड डेफिनेटली आगे जाके क्या होगा इस रिलेशनशिप में, what will be the future of the relationship. So आज हम देखेंगे पूरी तरह से क्लैरिटी हमें मिलेगा। सो प्लीज़ रीडिंग को लास्ट तक देखें, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, Instagram में फॉलो करें, यूनिवर्स पे गाइड्स प्लीज़ गाइड करें कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में ऑब्वियसली उनके पर्सन जो है लगातार क्या सोच रहे हैं एंड डेफिनेटली वो क्या चाहते हैं आगे जाके इस रिलेशनशिप में क्या हो सकता है। यहाँ पे देखो the heart या ये एक डेविल कुछ हॉर्न्स है। सो, मुझे यहाँ पे इस तरह से दिख रहा है लवर्स कार्ड का जो रिवर्स आप बोल सकते हैं या लवर्स कार्ड का जो एक नेगेटिव फॉर्म का कार्ड है वो है डेविल कार्ड। सो बेसिकली वहाँ पे हमें क्या दिखता है, वहाँ पे दिखता है कि एक डेविलिश पर्सन जिसका बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव आइडियाज़ है, पेसिमिस्टिक आइडियाज़ है, वो दोनों इंसानों को, एक मर्द एक औरत को जकड़ के अपने चेन से पकड़ के रखते हैं, ठीक है। सो मुझे यहाँ पे इस तरह से बार बार ही महसूस हो रहा है, ना जाने क्यों, आपके पर्सन जिस किसी इंसान के साथ, चाहे वो कोई कैरिज्मेटिक पर्सन हो, लेकिन अंदर से वो छल कपटता से भरपूर थे और आपके पर्सन इस बारे में बिल्कुल वाकिफ नहीं थे and therefore they got into this addiction of the relationship. यहाँ पे आपके पर्सन जो है ना, कहीं ना कहीं पे यहाँ पे देखो the cross, मतलब होली क्रॉस ये नहीं है, the wrong, यहाँ पे रॉन्ग, सो रॉन्ग डायरेक्शंस में ये जाके पहुंचे। और जब कोई इंसान गलत राह पे चलता है तब उसको कोई भी नहीं रोक सकता, ठीक है। सही राह पे चलते हैं तो सही, इट्स ओके, बट गलत राह पे चलता है क्योंकि वो मानेगा ही नहीं फर्स्ट ऑफ ऑल कि वो गलत राह पे चल रहे हैं। सो आपके पर्सन को रिपीटेडली जब आपने कहा होगा कि आपने, आप ऐसा क्यों कर रहे हो, आपने ऐसा क्यों किया मेरे साथ, आप पहले ही बोल देते, तो ये रिस्पॉन्ड नहीं किए। क्यों? क्योंकि ये अपने अहंकार में बहुत ज़्यादा ही काबू में आ गए। इनको जो है लत लग गया था उस इंसान का, या कहीं ना कहीं पे गलत इंसानों से पाला पड़ा था उनको, और उनके नज़र में बढ़िया बनने के लिए ये बहुत ज़्यादा तात्पर्य उनका था कि मैं उनके लाइफ में, उनके ज़िंदगी में किस तरह से अच्छा इंप्रेशन जमाऊं।
So maybe he or she was obsessed with the work maybe he or she was obsessed with lots of negativity कि आपकी अच्छाइयों को, ठीक है, नज़रअंदाज इजीली कोई कर सकता था और वो किया आपके पर्सन ने। कुछ लोगों के लिए हो सकता है ये न्यू पर्सन से जब आप मिले होंगे तो हो सकता है कि आपके एक्स भी आपको क्वाइट डिस्टर्ब कर रहे थे। सो, कहीं ना कहीं पे हो सकता है कि ये बंदा या बंदी जो भी हो ना आपको कोई और किसी के साथ ये देख पा रहे हैं ना वो अपना ही हक जमाने की कोशिश कर रहे हैं ना ये आपको कोई रिस्पॉन्ड कर रहे हैं ना ये खुल के कुछ बोल रहे हैं साइलेंट रह रहे हैं। इसमें क्या है? दोष और सिर्फ़ गलती उन्हीं का है। क्योंकि यहाँ पे मुझे दिख रहा है आपके पर्सन को अगर बोला जाए कि आप आगे आओ you should take the step ठीक है अदरवाइज़ आपके पास भी ऑप्शंस हैं। लेकिन इनको ऐसा है ना, ये पहले पहले कुछ भी नहीं करेंगे। जब ये देखेंगे कि आपका साथ किसी का और संपर्क जो है, संबंध जो है बढ़ रहा है so then the greed jealousy hate negativity ये सब कुछ चीज़ स्टार्ट हो जाएगा। ऐसा भी हुआ होगा कि आपने इनकी मनपसंद जो है खाना बनाया या कहीं ना अगर आप हस्बैंड वाइफ रहे हैं सो खाना बनाया आपने, ठीक है, आपने इनको खाना खिलाया, आपने प्यार से इनको सींचा, लेकिन कहीं ना कहीं पे इनके ऊपर कुछ साल तक आप बोल सकते हैं या कुछ महीनों तक असर रहा and then it is suddenly getting disappeared. यहाँ पे मुझे इस तरह से नज़र में आ रहा है like you know what, okay this is like a seven which is found. Okay so मुझे यहाँ पे दिख रहा है लाइक you know मतलब उन, उस इंसान के लिए seven is the number for the depth, for the spiritual things, right, going into the root level, एकदम मूल तक जाना, सब कुछ जान लेना, डीप अवेयरनेस, सेंसेशन, ये सब कुछ चीज। लेकिन आपके इंसान उस जो बोला जाता है ना उस लेवल तक जा ही नहीं पाए, ठीक है, और आपको समझ नहीं पाए, और प्यार की जो लैंग्वेज है, ठीक है, इनसे नहीं हो पाया, ये रख नहीं पाए, ये कमिटमेंट तो कर बैठे लेकिन उसको निभा नहीं पाए। करना बहुत इजी होता है, बोलना बहुत इजी होता है, क्या I love you, I will always care for you, I will always think that you are my only near and dear one, but जब उसको प्रैक्टिकली, ठीक है, अप्लाई करना होता है तब आपके पर्सन उस चीज़ को कर नहीं पाते हैं। इवन now अगर आप उनके साथ रिलेशनशिप में भी हो तभी भी ये पर्सन कई समय तक हेजिटेट करते हैं और इनको ऐसा लगता है कि सब कुछ चीज़ जो है ना उसूलों वाला होना चाहिए, जैसे उनके पेरेंट्स को सब कुछ चीज़ पता होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि उनके पेरेंट्स ना जाने, और अगर आप उनके पेरेंट्स जानते भी हैं तो वो आपको ऐसा भी कहते हैं मुझे नहीं पता, कि क्या होगा इसके बाद, मैं तो तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं तो तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन बाई चांस अगर हमारे पेरेंट्स नहीं एग्री हुए तो मैं कैसे उनको संभालूँगा, कैसे मैं उनको संभाल पाऊँगी। हो सकता है ये ऐसे भी कहते हो कि इनके पेरेंट्स बहुत ज़्यादा रूढ़िवादी है, रूढ़िवादी समाज जैसा होता है, रूढ़िवादी उनके पेरेंट्स है, वो ऐसा बोलते हैं और रूढ़िवादी के होने के कारण ये इंसान हेजिटेट करते हैं, ठीक है। इस इंसान अब नहीं बोल सकते ये डरपोक है, हो भी सकता है, लेकिन कहीं ना कहीं पे जो है ना ये इंसान खुल के एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं अपने जो सिचुएशंस है। घर में जब कॉन्फ्लिक्ट चलता है, क्या आप दूसरों के साथ शेयर करते हो? नहीं करते हो, क्योंकि आपको ऐसा लगता है लोग जान जाएँगे। हाँ, चिल्लाते हैं, चीखते हैं, आस पड़ोस वाले को पता चल ही जाता है। सो कहीं ना कहीं पे आपको भी पता चला है कि उनके, हो सकता है कि उनके घर में बहुत प्रॉब्लम्स चल रहे हो, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि ये आपको अपना जो है, मतलब आपको अपना जो दर्जा है वो नहीं देंगे। ये इंसान जो है फ्लक्चुएटिंग टेंडेंसीज में हमेशा रहते हैं। एक तो है कि इनको ऐसा है कि आ, अपने प्रोफेशनल सक्सेस के ऊपर इनका सबसे ज़्यादा तो नज़र है ही, वो उसी को अपना जो है प्रायोरिटी बना चुके हैं, लेकिन उसके साथ साथ इनका जो आउट ऑफ मैरिज रिलेशनशिप बोलो, प्री मैरिटल अफेयर्स बोलो, आ, किसी के साथ संबंध रहना बहुत पहले से, उसको ना छोड़ना, ठीक है, क्यों नहीं छोड़ रहे हैं वो? अगर आपकी क्वेश्चन इस तरह से है कि थर्ड पार्टी को क्यों नहीं छोड़ रहे, first of all third party here is very strong over, ठीक है, and she और he the third party like is dominating this person. कहीं ना कहीं पे आपके पर्सन को डोमिनेट करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, लेकिन ये थर्ड पार्टी जो भी है इसको कर रहे हैं, उस तरह से मुझे दिख रहा है यहाँ पे। Okay, I can see boy who is like climbing, इस तरह से मुझे दिख रहा है ना, एक पेड़ है और उसमें एक बच्चा या मर्द पता नहीं कौन, मतलब कोई मेल है यहाँ पे, ठीक है, बॉय या man is climbing the tree. पेड़ को मतलब चढ़ना, इसका मतलब है इधर पेड़ में फल होगा तो ही चढ़ेंगे, फूल होगा तो चढ़ेंगे, या कुछ एडवेंचरस करना हो तो चढ़ सकते हैं। लेकिन जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है, आप वो फूल हो, आप वो अट्रैक्टिव मोमेंट हो उनके लिए, जो डेफिनेटली आपको कैप्चर करना चाहते हैं। उस मेमोरीज को ये इंसान अपने कैनवस पर उतारना चाहते हैं। So this person is extremely thinking about you and maybe ये जो एक nextaction में मुझे दिखाई दे रहा है, मे बी ऐसा हो सकता है कि इंसान really they are taking some kind of lessons, they are taking some kind of spiritual guidance, हो सकता है वो ले रहे हो ताकि वो आप तक पहुँच पाए, पहुँचना चाहते हैं। बट बेचारे का क्या है ना, इस इंसान का क्या है ना, ये इंसान मतलब आते आते ही ना अपना कदम को रोकते हैं because they get worried about circumstances. ये भय में हो जाता है, डर आ जाता है। ऑन द अदर हैंड आप पहले पहले बहुत ज़्यादा सहमे सहमे रहते थे, अभी नहीं रहते, आप खुल के बात करते हैं, आपको लगता है नहीं सब कुछ चीज़ खुल के बोलना चाहिए, हाइड करना नहीं चाहिए। अगर हाइड करते तो वो सबसे ज़्यादा एक क्रिमिनल ऑफेंस है आपके लिए। सो, किसी भी चीज़ को हाइड नहीं करेंगे आपका मन मुताबिक। यहाँ पे देखो the tower card is from the tower जैसा वो स्ट्रक्चर यहाँ पे आ रहा है, बट टावर जैसा कोई यहाँ पे ब्रेकिंग नहीं है। मतलब ये इंसान जो है आपके साथ रिकंसिलिएशन करना चाहते हैं, जहाँ पे वो चाहते हैं आपके तरफ से हंड्रेड परसेंट एश्योरेंस हो, ठीक है। ऐसा ना है कि इन्हीं का ही सिर्फ ईगरनेस आपको देखने के लिए मिले, आप भी करो, आप भी कोऑर्डिनेट करो, आप भी हाथ मिलाओ उनसे, तभी ना बात आगे बढ़ पाएगा, ठीक है। कदम से कदम मिलाओ, वो वही चाहते हैं। So this is all. Now let me see with the help of the cards. अभी हम देख लेते हैं, ठीक है। इसको हम साइड में रख देते हैं और हम शफल करते हैं कार्ड्स को, हमें और भी पता चलेगा। लेट मी सी, हम Tarot कार्ड से ही करेंगे ताकि आपको हम वेरीफाई कर पाए, वेरिफिकेशन कर पाए better. I hope you are comfortable with. Hmm, let me see. So universe spirit guides please guide करें कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनकी ज़िंदगी में ऑब्वियसली उनके पर्सन जो है क्या चाहते हैं, क्या कहना है उनको, प्लीज़ गाइड करें। Thank you universe, thank you spirits and thank you guides, please guide करें। Okay, so we do have five of wands, we do have the chariot, यहाँ पे है हमारे पास टू ऑफ वैंड्स, यहाँ पे है हमारे पास king of swords, bottom of the deck हमारे पास है seven of cups, okay, and king of cups. ये इंसान जो है, मैंने आपको यही कहा है कि इंसान सही में उनके घर में बहुत ज़्यादा आपत्तिजनक चीज़ें होते हैं, जो ये हमेशा ही मतलब प्रोटेस्ट करते हैं। ये ऐसा भी हो सकता है कि इनके प्रोफेशनल लाइफ में, करियर में काफ़ी ज़्यादा उनको सहना पड़ता है, बहुत heavily you can say that skilled jobs हो सकता है कि वो ऑलरेडी ले चुके हैं, लेकिन कंपटीशन के इस बाज़ार में, इस दौर पर ऐसा हो रहा है कि उनको मेंटेन करना अपना इमेज, अपना पोजीशन बहुत मुश्किल हो रहा है। अगर ये जॉब या अगर ये बिजनेस ये कर नहीं पाए तो बहुत ज़्यादा भारी मात्रा में उनको जो है चुकाना पड़ेगा कीमत। बेसिकली मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि I, I, I don't know why I am, uh, saying with a flow, बहुत ज़्यादा फ्लो आ रहा है कम्युनिकेशन में, मतलब यहाँ पे मीडिया, is obviously here, the spirit is here. I do think so this person wants to have direct conversation with you. ये इंसान आपको ऐसा ऑप्शन नहीं ट्रीट करेंगे या आपके साथ उस रिलेशनशिप में वृद्धि को, वृद्धि का उम्मीद करते हैं। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया है, आपको ऐसा लग सकता है आपके पर्सन बहुत खड़ूस है, ये इंसान जो है आपको अपने लाइफ से कट कर दिए या ऐसा जानबूझ के किया, विड्रॉ कर लिया अपने इमोशंस आपको पनिशमेंट देने के लिए। इन्होंने काफ़ी बहुत ज़्यादा टेक्निक्स अपनाए ताकि आप दुखी हो जाओ, और जितना आप दुखी होंगे उतना ही आप उनको, उनका फंडा ही कुछ उल्टा है। जितना आप दुखी होंगे, अकेले महसूस करोगे, उतना ही आप उनकी ओर मोहित होता चलोगे। लेकिन यहाँ पे ये ऐसा फंडा जो है काम नहीं करेगा। यहाँ पे आपके पर्सन जो है, he will be definitely changing from this king of swords to the king of cups. यहाँ पे इनके पास भले ही ऑप्शंस है, लेकिन इनको पता है ये जो ऑप्शन है यहाँ पे देखो, ओल्ड वुमेन is there, यहाँ पे कुछ बी हेडेड फेस है, यहाँ पे कुछ अजीब सा डेविलिश हॉर्न जो मुझे यहाँ पे फर्स्ट वहाँ पे मिला, सो स्नेक is there. यहाँ पे सारे ऑप्शन तो बिल्कुल राइट नहीं है। सो उनको पता है, चाहे उनके लिए ये खुद रिश्ता देखे या कोई और भी देख ले, इनके लाइफ में और भी ऑप्शंस आ जाए, लेकिन आप जैसा नहीं मिलेगा। बिकॉज यू सी हियर, जिस तरह से ये आपके जैसा बन रहे हैं धीरे धीरे, so much understanding, pure hearted, devoted, ठीक है, empath, like a father figure, या आपको प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, केयर करना चाहते हैं। यहाँ पे देखो the empress card. So basically यहाँ पे क्या है, अच्छा, Aquarius, Gemini, Libra, Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Cancer, Pisces, Scorpio, Taurus. So मुझे यहाँ पे इस तरह से दिख रहा है आपके पर्सन अभी इस कप को आपके पास लेके आएंगे। They will come towards you with a proposal, but the thing is like that ना कि they also want that you also should cooperate, you also should participate. एक हाथ से नहीं हो पाएगा, जैसे मैंने आपको कहा, आपके अंदर भी उत्सुकता होने चाहिए, आप भी वो चीज़ जो है उसको समझो और आगे बढ़ो अपने लाइफ में। अपने लाइफ में आप आगे बढ़ो। इवन आप ये चाहते कि आप उनको कभी ना भूलो और आप उनके साथ सहायता करो ताकि इस रिलेशनशिप को सॉलिडिफाई कर पाए, ठीक है। वो अदरवाइज ये रिलेशनशिप आप दोनों के हाथ से निकल जाएगा और ये नहीं रोक पाएंगे उस चीज़ को। समझ में आया ना? So this is all about today's reading guys. I hope you like it, and if you like, please do share and subscribe. Thank you so much for being with me. Love you a lot. Take care of yourself and bye.